Good morning student. Today's topic concept of entrepreneurship. उद्यमी की संकल्पना। उद्यमी की संकल्पना एक उद्यमी को प्रायः एक व्यवसायी भी कहा जा सकता है। यह एक यह एक व्यक्ति है जो उत्पादन के उद्देश्य के लिए पूंजी और श्रम को एकत्रित करता है तथा लाभ कमाने के उद्देश्य से जोखिम उठाता है, एक व्यावसायिक इकाई का प्रबंधन करता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि एक उद्यमी नए विचार को जन्म नहीं देता, बल्कि उसे वास्तविक या व्यवहारिक आकार देने के लिए जोखिम उठाता है। हम कह सकते हैं उद्यमी को साहसी होना आवश्यक है। नो रिस्क नो प्रॉफिट। यदि वह जब तक रिस्क जोखिम नहीं उठाएगा तो वह लाभ प्राप्त नहीं कर सकता है। सरल शब्दों में उद्यमी वह व्यक्ति है जो व्यवसाय का प्रवर्तन करता है, व्यवसाय में नए विचारों को जन्म देता है या वातावरण में से लाभप्रद अवसरों की खोज करता है और विचार को वास्तविक आकार देता है, व्यवसाय के विभिन्न जोखिमों को, अनिश्चितताओं को सहन करता है, व्यवसाय को अग्रसर बढ़ाता रहता है। उद्यमी शब्द एक व्यापक शब्द है। उद्यमी शब्द का उद्गम फ्रेंच भाषा के शब्द से एंट्रोपेंड्री एंट्रोपेंड्री से हुआ है, जिसका अर्थ है नए व्यवसाय के जोखिम का वहन करना। Undertook the risk of enterprises. इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम सोलहवीं शताब्दी में फ्रांस के प्रमुख अभियानों के लिए श्री रिचार्ड कैंडिलोन ने अपनी लेखन कार्य में किया था। उन्होंने उद्यमी का वर्णन एक ऐसे व्यक्ति के रूप में किया था जो किसी उत्पादन को बेचने के लिए उसे मूल्य का भुगतान करता है। अतएव ऐसा व्यक्ति ऐसी वस्तु को प्राप्त करने के लिए संसाधनों का जोखिम उठाता है और उसके अनुसार चातुर उद्यमी वाणिज्यिक लाभ के लिए सदैव संसाधनों के उपयोग के लिए श्रेष्ठ अवसरों की खोज करता है।
यानी कुछ विद्वानों के अनुसार उद्यमी शब्द का प्रयोग सबसे पहले फ्रांस में सोलहवीं शताब्दी में फौजी अभियानों, मिलिट्री एक्सपेंडिशंस ने किया, जो सत्रहवीं शताब्दी में इस शब्द का प्रयोग अन्य साहसिक कार्यों के मुख्य रूप से नागरिक अभियांत्रिकी के क्षेत्र में सड़कों, पुलों, बंदरगाहों तथा भवनों के निर्माण के क्षेत्र में किया गया। एवं अठारहवीं शताब्दी में आर्थिक क्रियाओं के संबंध में किया जाने लगा, परंतु दो हज़ार या दो सौ वर्ष पूर्व जेबी जेबी से द्वारा विकसित किए गए शब्द उद्यमी इंटरप्रेन्योर के बारे में पूर्ण भ्रांति बनी हुई है। यानी उद्यमी जैसे जैसे युग यानी समय बढ़ते जा गए, वैसे वैसे इसका रूप विकसित करते गया। अमेरिका में प्राय उद्यमी उस व्यक्ति को माना जाता है जो अपना स्वयं का नया व्यवसाय प्रारंभ करता है, जबकि जर्मनी में उद्यमी वह व्यक्ति है जिसके पास सत्ता एवं संपत्ति अधिक मात्रा में होती है। वर्तमान में ऑथर कोल का यह कथन बिल्कुल सत्य प्रतीत होता है कि उद्यमी का अध्ययन करना आर्थिक क्रियाओं के मुख्य पात्र का अध्ययन करना है। यानी एक उद्यमी वास्तव में समाज का सच्चा नायक एवं आर्थिक एवं सामाजिक परिवर्तनों का अग्रदूत माने जाने लगा है। किसी देश की व्यावसायिक सफलता का निर्धारण उद्यमी द्वारा नव परिवर्तन इनोवेशन से लेकर रचनात्मक कार्यों पर आधार पर ही होती है। उद्यमी को भावी समाज का आधार एवं स्वप्न दृष्टा कहा जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। वर्तमान में विश्व स्तर पर Ford, Rockefeller, Carnegie Carnegie, Watson, Morgan, Kills Kirloskar, Tata, Birla, Jindal, Dalmia, Dhirubhai Ambani आदि उद्यमियों के कारण ही इनकी संस्थाओं का नाम प्रचलित हुए।
विभिन्न विद्वानों उद्यमी को विभिन्न नामों से पुकारा है। यथापि उद्यमी का अर्थ जोखिम उठाने वाला, रिस्क बियरर, प्रवर्तक, प्रमोटर यानी कि उपक्रम की स्थापना करने वाला, स्वामी, ऑनर या प्रबंधक, मैनेजर, संगठनकर्ता, ऑर्गेनाइजर या समन्वयकर्ता, कोऑर्डिनेटर से लगाया जा रहा है। परंतु वर्तमान समय में उद्यमी को नवप्रवर्तक, इनोवेटर तथा उद्योग एवं व्यावसायिक जगत का आर्थिक अगुवा, इकोनॉमिक लीडर कहा गया है। Thank you student.